जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं कन्या राशि के 1 अप्रैल से 7 अप्रैल 2020 राशिफल की। आइए जानते हैं अप्रैल महीने का ये पहला सप्ताह आपके लिए कैसा रहेगा। दोस्तों, आपकी राशि के स्वामी बुध और धन भाव के स्वामी शुक्र युति बनाकर बैठे हैं छठे भाव में। लाभेश चंद्रमा इस सप्ताह पंचम भाव से अष्टम भाव में गोचर करेंगे। शनि की दृष्टि बुध और शुक्र पर रहेगी। सप्ताह के शुरू में आपका मन विजयी भाव से ओतप्रोत रहेगा, बहुत ही प्रसन्न रहेंगे आप। आप शांति से समय बिताएँगे, आपकी स्थितियाँ लगातार मज़बूत बनी रहेंगी। लेकिन कार्यस्थल पर काम में कोई विलंब आ सकता है, कोई रुकावट आ सकती है, तो इन चीज़ों को आपको फेस करना होगा इस सप्ताह। आपको कार्यस्थल पर ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। आपकी छोटी सी लापरवाही आपको बड़ी मुसीबत में डाल सकती है। आर्थिक मामलों की बात करें तो इस सप्ताह आप आर्थिक मामलों में निश्चिंत रहेंगे। यदि कोई सरकारी नौकरी का काम रुका हुआ है तो इस सप्ताह हो जाएगा। उच्च अधिकारियों का कार्य संपादन में सहयोग मिलेगा। सरकारी कर्मचारियों के लिए यह समय बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आपके अधीनस्थ, आपके कलीग्स आपकी पूरी मदद करेंगे। यदि आवश्यकता हुई तो वे आपके बचाव के लिए भी आगे आएँगे। लेकिन फिर भी आप कोई ऐसा कार्य ना करें जिससे आपको दूसरों की मदद मांगनी पड़े या फिर आपको मुसीबतों का सामना करना पड़े। किसी भी व्यक्ति पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा ना करें, क्योंकि उनके द्वारा आपके विश्वास को तोड़ा जा सकता है। आपके विश्वास को वो लोग ठेस पहुंचा सकते हैं। सप्ताह के अंत में कठिन परिस्थितियों का सामना करने के लिए आपको मानसिक और शारीरिक दोनों तरह से तैयार रहना होगा। कार्यों में अवरोध आने और विलंब होने से आप मानसिक तौर पर बेचैनी महसूस करेंगे। विलासितापूर्ण ज़िंदगी से आपका मोह भंग हो सकता है, इसलिए आपको ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।